नमस्कार दोस्तों, Netaji Subhash Chandra Bose और महात्मा गांधी जी देश के दो बड़े जाने माने freedom fighters. इन दोनों के बीच में क्या मतभेद थी, दोनों की विचारधारा, आइडियोलॉजी एक दूसरे से कितनी मिलती थी और कितनी अलग थी, आप ये जानकर बड़े हैरान हो जाएंगे। आज Netaji की बर्थ एनिवर्सरी के स्पेशल ओकेजन पर आइए समझते हैं ये आज के इस वीडियो में।
After hoisting the national flag, President Subhash Chandra Bose said,
India is going to be free and that we who live today are going to play a part in making India free. There is no power on earth that can keep India enslaved anymore. Let us strive for India's freedom. Vande Mataram.
बचपन में Netaji पढ़ाई में बड़े ही अच्छे थे। साल 1913 में उन्होंने अपना मैट्रिकुलेशन एग्जाम क्लियर किया और पूरी स्टेट में सेकंड रैंक सिक्योर करी, जिसकी वजह से उन्हें बड़े ही prestigious Presidency College of Calcutta में एडमिशन मिल पाया। अगर आपको याद हो, मैंने राजा राममोहन रॉय वाले एपिसोड में बताया था इस प्रेसिडेंसी कॉलेज के बारे में। यहां पढ़ते वक्त साल 1916 में यंग सुभाष के साथ एक बड़ा ही इंटरेस्टिंग इंसिडेंट होता है, जिसकी वजह से उन्हें पहली झलक देखने को मिलती है पॉलिटिक्स में। असल में बात क्या थी, जो उनके हिस्ट्री के टीचर थे प्रोफेसर ई एफ ओटन, माना जाता था कि वो बड़े ही रेसिस्ट इंसान थे और इंडियन स्टूडेंट्स के अगेंस्ट काफी बायस्ड होते थे। एक दिन क्या हुआ, वो सीढ़ियों से नीचे उतर रहे थे और जो इंडियन स्टूडेंट्स थे उन्होंने उन्हें घेर लिया और पीटना शुरू कर दिया। वैसे पीटना थोड़ा एग्जैजरेशन हो जाएगा क्योंकि कोई भी अपने टीचर्स को पीटता नहीं है। इस, इस कहानी के एक्चुअली में कई वर्जन्स है। कुछ कहानी के वर्जन्स में कहा जाता है कि यहाँ पर सैंडल से पिटाई करी प्रोफेसर की, लेकिन जो एक्चुअली में शब्द इस्तेमाल किया जाता है उस इंसिडेंट को डिस्क्राइब करने के लिए वो है मैन हैंडलिंग। तो कह सकते हो थोड़ी धक्का मुक्की हुई उनके साथ। और बाद में पाया गया कि एक्चुअली में जो ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स उन्हें धक्का मार रहे थे या थोड़ा मैन हैंडलिंग कर रहे थे, उनमें से एक स्टूडेंट यहां पर Netaji भी थे। ये चीज इंक्वायरी करने के बाद जब पता चली तो इस रीजन की वजह से Subhash Chandra Bose को इस कॉलेज से फिर एक्सपेल कर दिया गया। और ये एक ऐसा इंसिडेंट था जिसने ना सिर्फ Subhash Chandra Bose की जिंदगी बदल कर रख दी, बल्कि जो प्रोफेसर थे उनकी भी जिंदगी बदल कर रख दी। Netaji को कॉलेज से बाहर होता देखकर बाकी स्टूडेंट्स को बड़ा गुस्सा आ गया। बाकी स्टूडेंट्स प्रोटेस्ट करने लग गए, उन्होंने हल्ला मचाया इस हद तक कि अथॉरिटीज फाइनली एग्री कर गए। उन्होंने वापस से Netaji को सेम कॉलेज में तो नहीं लिया, लेकिन उन्हें अपनी बीए कंप्लीट करने दी स्कॉटिश कॉलेज से। और Netaji ने फिर अपनी पढ़ाई कंप्लीट करी अच्छे ग्रेड्स के साथ और बीए की फिलोसफी में डिग्री ले ली। इंटरेस्टिंग चीज यह है कि इस एक इंसिडेंट ने प्रोफेसर की भी जिंदगी बदल कर रख दी। उनका जो नजरिया था इंडिया के ऊपर वो भी बदल गया। बाद में जाकर जिंदगी में वो प्रोफेसर एक बड़े रिनाउंड स्कॉलर बने बंगाली लिटरेचर के। उन्होंने एक बड़ी फेमस किताब लिखी ग्लिम्पसेस ऑफ इंडियाज हिस्ट्री, और जब 1943 में bose का प्लेन क्रैश हुआ, इन्होंने bose की शहादत पर एक पोएम भी लिखी Netaji को रिस्पेक्ट देते हुए। इमेजिन कर सकते हो, जिन प्रोफेसर के साथ धक्का मुक्की करी थी Netaji ने कॉलेज में, उन्होंने बाद में जाकर Netaji के शहीद होने पर अपने रिस्पेक्ट्स भी दिए। अपनी कहानी पर वापस आए तो साल 1920 में Netaji इंग्लैंड गए उस समय के सबसे टफेस्ट और सबसे प्रेस्टीजियस एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर करने के लिए। आईसीएस, इंडियन सिविल सर्विसेज, जो कि आज के जो आईएएस होते हैं उसका इक्विवेलेंट एग्जाम था उस समय का। Netaji ने एग्जाम लिखा और उनकी फोर्थ रैंक आई ओवरऑल। इतने अच्छे थे वो पढ़ाई में। फिर उन्हें इंग्लैंड में ही रहना था दो साल की ट्रेनिंग और प्रोबेशन पीरियड कंप्लीट करने के लिए। तो जब Netaji तेईस साल के थे इस समय में, तेईस साल की उम्र में उनकी जिंदगी और उनका करियर पूरा सेट था यहां पर। तो सवाल ये उठता है कि फिर वो क्यों मोटिवेट हुए इंडिया वापस लौटने पर और ब्रिटिश के खिलाफ यहां पर इतनी बड़ी मूवमेंट चलाने पर, जबकि उनकी जिंदगी और उनका करियर पूरा सेट था। नाइनटीन ट्वेंटीज के समय में इंडिया में एक नए लीडर उभर रहे थे, मोहनदास करमचंद गांधी। सत्याग्रह और नॉन कोऑपरेशन के अपने नए आइडियाज को लेकर वो पूरे देश को इकट्ठा करने में लगे थे और आईसीएस ऑफिसर bose इन चीजों को बड़े बारीकी से ऑब्जर्व कर रहे थे। उनका दिल और उनका दिमाग कॉन्फ्लिक्ट में था। वो अपने सेट करियर को छोड़ना नहीं चाहते थे, लेकिन दिल से वो सही में चाहते थे कि इंडिया में जाकर लड़ाई करें आजादी के लिए। 1920 और 1921 के बीच उन्होंने कई चिट्ठियां लिखी अपने बड़े भाई शरद चंद्र बोस और अपने पिता को इसी चीज को लेकर। उनके बड़े भाई खुद एक फ्रीडम फाइटर थे, तो सुभाष चंद्र बोस उनसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि क्या मैं भी इंडिया आ जाऊं, मैं भी यहां पर फ्रीडम मूवमेंट का हिस्सा बनूं। 23 अप्रैल 1921 को आईसीएस ऑफिसर सुभाष चंद्र बोस अपनी ट्रेनिंग को बीच में ही छोड़कर इंडिया वापस लौट आते हैं फ्रीडम मूवमेंट का हिस्सा बनने के लिए। घर लौटकर वो गांधी जी से मिलते हैं और गांधी जी उन्हें कहते हैं कि वो चितरंजन दास का साथ दें बंगाल में, जिन्हें हम देशबंधु के नाम से जानते हैं। Netaji अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत करते हैं एक अखबार का एडिटर बन के। इस अखबार का नाम था फॉरवर्ड। और दिसंबर 1921 में ही वो पहली बार अरेस्ट हो जाते हैं, जब वो प्रिंस वेल्स की इंडिया की विजिट को अपोज कर रहे होते हैं। सिर्फ 26 साल की यंग एज पर वो ऑल इंडिया यूथ कांग्रेस के प्रेसिडेंट बनते हैं। अगले साल 1924 में सी आर दास पहले इलेक्टेड मेयर बन जाते हैं कैलकाटा म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के, और सुभाष चंद्र बोस बनते हैं उनके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। इस समय के दौरान Netaji अभी भी ब्रिटिश के खिलाफ पॉलिटिकल मूवमेंट जारी करके रखे थे, तो ब्रिटिश काफी सस्पिशियस हो जाते हैं Netaji के रोल को लेकर, इसीलिए अब उन्हें दो साल के लिए जेल भेज देते हैं। उन्हें डिपोर्ट कर दिया जाता है म्यांमार में। 1927 तक वो दो साल जेल में रहते हैं और इसी समय के बीच उन्हें टीबी भी हो जाता है। टीबी एक बहुत ही जानलेवा बीमारी थी उस समय में, तो थैंकफुली वो इस बीमारी को ओवरकम कर लेते हैं और बच के निकल जाते हैं। 1927 में जब वो वापस बंगाल लौटते हैं तो उनके मेंटर सी आर दास का देहांत हो चुका होता है। इसी रीजन से अब bose को इलेक्ट कर लिया जाता है as the president of Bengal Congress. Mid 1930s के अराउंड bose काफी समय बिताते हैं यूरोप को ट्रैवल करने में, रिसर्च के लिए अपनी किताब लिखते हैं द इंडियन स्ट्रगल, जो इंडिया के Independence Struggle को दिखलाती है 1920 से लेकर 1934 के बीच में। इस समय तक दो यंग और बड़े ही डायनेमिक लीडर्स Congress Party के वोकल स्पोक्स पर्सन हैं। एक हैं Subhash chandra Bose और दूसरे हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। मैंने भगत सिंह वाले एपिसोड में बताया था, अगर आपको याद हो, कि भगत सिंह ने कैसे साथ में यहां पर तारीफ करी थी bose और नेहरू दोनों की। 1938 में bose कांग्रेस के प्रेसिडेंट बन जाते हैं।
In January 1938, while abroad, he was elected President of the Indian National Congress. Subhash Bose at that time was for direct action against the British government.
Friends, outside India, the international situation appears to be favorable to India and her cause. And I believe that this is an opportunity which we cannot afford to lose, which India will not lose.
वो इस चीज के फेवर में थे कि यहां पर ब्रिटिश को एक अल्टीमेटम दे दिया जाए कि इंडिया छोड़ो, अगर नहीं छोड़ोगे इंडिया तो हम यहां पर कंप्लीट रेवोल्यूशन डिक्लेयर कर देंगे उनके खिलाफ। दूसरी तरफ गांधी जी और कई और लीडर्स जो गांधी की सोच में विश्वास रखते थे वो भी कंप्लीट फ्रीडम चाहते थे, लेकिन वो किसी भी हालत में फ्रीडम नहीं चाहते थे, वो नॉन वायलेंट तरीके से फ्रीडम चाहते थे। इसी समय के बीच दोस्तों कांग्रेस के अंदर एक Left Wing और Right Wing डिवाइड भी उभर कर आया। अब वैसे जब मैं Left Wing Right Wing की बात करता हूं, इसके कई मतलब हो सकते हैं। आज के कॉन्टेक्स्ट में आप इसे देख सकते हो, Left Wing Right Wing आप फ्रेंच रेवोल्यूशन के कॉन्टेक्स्ट में देख सकते हो, तो कई लोग इसके कई मतलब निकाल देते हैं। लेकिन जब मैं यहां पर Left Wing Right Wing की बात कर रहा हूं तो इसका बेसिकली मतलब है इकोनॉमिक पॉलिसीज को लेकर। तो उस समय के जो Left Wing Right Wing थे कांग्रेस में, वो सब लिबर्टी, सेक्युलरिज्म, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ये बेसिक प्रिंसिपल्स में दोनों साइड्स विश्वास रखती थी। लेकिन जहां पर दोनों के डिफरेंसेस थे वो थी economic policies. Doctor Rajendra Prasad, Sardar Patel और मोरारजी देसाई कैपिटलिज्म और लार्ज स्केल इंडस्ट्रियलाइजेशन के फेवर में थे। उनकी राय में पहले यहां पर हमें पैसा बनाना चाहिए, वेल्थ क्रिएशन सीखनी चाहिए और वेल्थ डिस्ट्रीब्यूशन को हम बाद में देख लेंगे। लेकिन दूसरी तरफ Left Wing में थे ऐसे लीडर्स जो सोशलिज्म में विश्वास रखते थे। राम मनोहर लोहिया, आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण, पंडित जवाहरलाल नेहरू और Netaji Bose, जिन्हें आप लेफ्टिस्ट कह सकते हो। Netaji एक्चुअली में काफी कट्टर वामपंथी सोच में विश्वास रखते थे। गांधी जी की आइडियोलॉजी इस पूरे स्पेक्ट्रम में कहीं ना कहीं बीच में ही लाया करती है, क्योंकि गांधी जी विश्वास करते थे ट्रस्टीशिप प्रिंसिपल में। इसकी बात मैंने सोशलिज्म वाले वीडियो में करी थी कि कैसे गांधीयन सोशलिज्म जो आइडियोलॉजी है वो आमतौर पर जो सोशलिज्म आइडियोलॉजी होती है उससे थोड़ी अलग है। गांधी जी की ट्रस्टीशिप प्रिंसिपल इसी बेस पर आधारित थी कि हम अमीर लोगों से, फैक्ट्री ओनर से, लैंड ओनर से उनका पैसा छीनेंगे नहीं, बल्कि हम उन्हें एहसास दिलाएंगे कि उन्हें सर्वाइवल के लिए जितना चाहिए उससे ज्यादा उनकी जो एक्स्ट्रा वेल्थ है वह केवल उसके ट्रस्टी है।
तो मालिक कौन हुआ उस एक्स्ट्रा वेल्थ का? गोपाल। उन्होंने कहा सभी भूमि गोपाल की। इसलिए गांधी जी को लेफ्ट विंग या राइट विंग में कैटेगराइज करना काफी मुश्किल है। इनफैक्ट हुआ क्या था कि ज्यादातर राइट विंग के लोग थे जो गांधी जी के सपोर्ट में खड़े हुए थे। यहां पर पंडित नेहरू की बात करें तो पंडित नेहरू एक लेफ्टिस्ट थे, लेकिन उनकी आइडियोलॉजी फैबियन सोशलिज्म में आती है। इसकी बात भी मैंने पुराने वीडियो में करी थी। लेकिन बाद में जाकर जब वो एक्चुअली में देश के प्रधानमंत्री बने थे तो उनकी आइडियोलॉजी ज्यादा सेंटर में आ गई थी। उनकी इकोनॉमिक पॉलिसीज काफी मिक्स थी। इंडस्ट्रियलाइजेशन में भी वो विश्वास रखते थे, लेकिन एट द सेम टाइम वो कहते थे कि इंडस्ट्रियलाइजेशन सरकारी कंपनीज करेंगी। लेकिन ये बात की बातें हैं। साल 1939 में जो लेफ्ट विंग और राइट विंग के बीच में डिवाइड था Congress Party के अंदर, ये अपने पीक पर पहुंच गया था। 1939 में गांधी जी चाहते थे कि नेताजी सुभाष चंद्र बोस के अलावा कोई और अब Congress Party का प्रेसिडेंट बने। जब ये प्रेसिडेंट की इलेक्शंस हुई तो सी राजा गोपालाचारी ने बड़े फेमसली कहा था कि यहां पर दो नाव हैं, दो बोट्स हैं। एक है bose की बोट जो काफी लीक करती हुई है, लेकिन कांग्रेस को यहां पर पुरानी बोट को ही ट्रस्ट करना चाहिए जो ज्यादा बड़ी बोट है जिसे चलाया जा रहा है महात्मा गांधी के द्वारा। दूसरी तरफ सुभाष चंद्र बोस के फेवर में भी कई लोग थे, जैसे कि रविंद्रनाथ टैगोर जी, जो एक्चुअली में bose के प्रेसिडेंट बनने को फिर से सपोर्ट करते थे और वो गांधी जी के भी दोस्त थे, तो उन्होंने गांधी जी को चिट्ठी भी लिखी थी कि यहाँ पर Netaji Bose को ही प्रेसिडेंट बनने दो फिर से Congress Party का। तो ये जो डेमोक्रेटिक इलेक्शंस हो रही थी Congress Party के अंदर उस समय में, ये काफी थ्रिलिंग कॉन्टेस्ट बन चुकी थी। इलेक्शन के रिजल्ट्स क्या आए, लेकिन सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी के नॉमिनेटेड कैंडिडेट पत्ताभी सीतारमैया को 1575 is to 1376 vote से डिफीट कर दिया और ये चीज गांधी जी को पसंद नहीं आई। सुभाष चंद्र बोस फिर से Congress Party के प्रेसिडेंट बन गए। जीबी पंत जो उस समय के कांग्रेस के राइट विंग के एक बड़े की मेंबर थे, उन्होंने एक्चुअली में bose के प्रेसिडेंट बनने के बाद bose को कहा कि जो वर्किंग कमेटी होगी अब कांग्रेस के प्रेसिडेंट के द्वारा जो अपॉइंट करी जाएगी, अब वो bose एक्चुअली में गांधी जी की विशेष के अकॉर्डिंग अपॉइंट करें, जो कि बहुत ही अनडेमोक्रेटिक चीज थी, क्योंकि यहां पर प्रेसिडेंट Netaji Bose बने थे, लेकिन उन्हें कहा जा रहा था कि गांधी जी के विशेष के अकॉर्डिंग तुम अपनी वर्किंग कमेटी बनाओगे। उसी समय के बीच एक्चुअली में सरदार पटेल जी और Netaji के बीच में कोर्ट केस भी चलने लग रहा था, काफी फेमस कोर्ट केस है, ज्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा मैं, लेकिन वहां पर सरदार पटेल और Netaji Bose के बीच में यहाँ पर पर्सनल डिफरेंसेस भी थे और आइडियोलॉजिकल डिवाइड भी था लेफ्ट विंग राइट विंग का। इसी रीजन से सरदार पटेल ने यह सब होता देखकर जस्टिफाई करने के लिए स्टेटमेंट दी, the lion becomes a king by birth, not by an election in the jungle. अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पर आकर जो लेफ्ट विंग राइट विंग के बीच डिवाइड था Congress Party के अंदर, वो इस हद तक बढ़ चुका था कि Congress Party के मेंबर्स को चिंता होने लगी कि यहां पर ये पार्टी दो हिस्सों में तो नहीं बट जाएगी और ये किसी भी हालत में होना नहीं चाहिए, क्योंकि फ्रीडम मूवमेंट यहां पर उसका सत्यानाश हो जाएगा अगर Congress Party खुद दो हिस्सों में बट गई तो। इसी रीजन से कई लेफ्टिस्ट जो सुभाष चंद्र बोस के फेवर में थे वो अब गांधी जी का सपोर्ट करने लगे। एक मेजर लेफ्टिस्ट राम मनोहर लोहिया ने कहा यहां पर कि leftist in the Congress should not aspire to set up an alternative leadership to the present leadership of the right. इसके बाद हुआ क्या कि जो bose की वर्किंग कमेटी के अंदर मेंबर्स थे जो गांधी जी के फेवर में थे, उन्होंने मास रिजाइन कर दिया अपनी पोस्ट से। ऐसा होता देखकर पंडित नेहरू ने बड़े स्ट्रांगली ऑब्जेक्ट किया। उन्होंने गांधी जी को एक चिट्ठी लिखी है कहते हुए कि यहाँ पर जो भी होने लग रहा है बहुत गलत होने लग रहा है, हमें ऐसे जबरदस्ती Netaji Bose को हटाना नहीं चाहिए कांग्रेस प्रेसिडेंट की पोस्ट से। लेकिन साथ ही साथ नेहरू जी खुद भी सुभाष चंद्र बोस के आइडियोलॉजी को लेकर, ओपिनियन को लेकर इतने फेवर में नहीं थे। उनकी राय में वो काफी ज्यादा लेफ्ट विंग थे। लेकिन इस चिट्ठी से कोई इंपैक्ट नहीं पड़ा। इवेंचुअली यहां पर कोई ऑप्शन नहीं रह गया सुभाष चंद्र बोस के पास एक्सेप्ट रिजाइनिंग, क्योंकि उनकी वर्किंग कमेटी के कोई मेंबर्स उनके साथ काम नहीं कर रहे थे, तो अब उन्होंने खुद से ही इस्तीफा दे दिया। और कांग्रेस के फिर नए प्रेसिडेंट बने डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, एक राइट विंग के मेंबर। अब जो नई वर्किंग कमेटी बनी वो बहुत ही स्ट्रांगली लॉयल थी गांधी जी के फेवर में। उन्होंने अब रेजोल्यूशन पास किया कि कोई भी कांग्रेस मेंबर खुद से सत्याग्रह नहीं लॉन्च कर सकता बिना वर्किंग कमेटी का अप्रूवल लिए यहां पर। और इस चीज को देखकर नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने प्रोटेस्ट किया इसके अगेंस्ट, वो इसके फेवर में नहीं थे। और ऐसा होता देखकर नेताजी को बंगाल प्रोविंशियल कांग्रेस की प्रेसिडेंट की पोस्ट से इमीडिएटली हटा दिया गया और कोई भी कांग्रेस की पोस्ट को होल्ड करने से डिस्क्वालीफाई कर दिया गया अगले तीन साल तक। bose ने इसके रिस्पॉन्स में कहा कि वो वर्किंग कमेटी के इस डिसीजन का स्वागत करते हैं। यहां पर इस तरीके से राइट विंग कंसोलिडेशन देखने को मिला है कि ये तो होना ही था, वो अपने क्राइम की यहां पर पेनल्टी पे कर रहे हैं। लेकिन नेताजी अपनी वैल्यूज को लेकर काफी कमिटेड रहे। उन्होंने कहा,
I feel no doubt in my mind that the cause which we leftists represent is a just cause. मेरे मन में रत्ती भर भी संशय नहीं है कि हम वामपंथी जिस कार्य को लेकर चले हैं वह एक न्यायपूर्ण कार्य है।
इसी रीजन से 22 जून 1939 को नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने स्थापना करी ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक की। ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन थी जो कई लेफ्टिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस को कंबाइन करके मर्ज करके बनी थी। अब इंटरेस्टिंग चीज क्या है यहां पर दोस्तों कि इतने स्ट्रॉन्ग आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस के बावजूद नेताजी सुभाष चंद्र बोस और गांधी जी के मन में एक दूसरे के लिए बहुत रिस्पेक्ट थी।
My father was a great admirer of Mahatma Gandhi and throughout his struggle for independence always paid attention to, uh, whether he reacted to anything that my father did and what his reaction was.
Yeah.
1942 में जब क्विट इंडिया मूवमेंट को लॉन्च किया गया गांधी जी के द्वारा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस जर्मनी में बर्लिन में बैठे थे। वहां पे अपने आजाद हिंद रेडियो से वो मैसेज देते हैं क्विट इंडिया मूवमेंट के फेवर में। वो गांधी जी की इस मूवमेंट को नॉन वायलेंट गुरिल्ला वॉरफेयर करके बुलाते हैं। एक और ओकेजन पर वो इस मूवमेंट को इंडिया का एपिक स्ट्रगल का नाम देते हैं। अब आप ये सोचकर बड़े कंफ्यूज हो जाओगे कि एक तरफ नेताजी सुभाष चंद्र बोस और गांधी जी के बीच में इतनी मतभेद हुई थी आइडियोलॉजी को लेकर, लेकिन फिर भी कुछ सालों बाद क्यों नेताजी यहां पर गांधी जी की मूवमेंट का सपोर्ट कर रहे हैं। इसका रीजन नेताजी खुद ही बताते हैं ट्वेल्थ अक्टूबर 1942 के अपने रेडियो एड्रेस में।
उन्नीस सौ उनतालीस से कोई भी गांधी के साथ इस तरह नहीं लड़ा है जिस तरह कांग्रेस में मेरी पार्टी और मैं।
लेकिन आज इंडियन नेशनल कांग्रेस में राइट और लेफ्ट के सभी फासले खत्म हो चुके हैं और भारत के लोग आजादी की डिमांड में इकट्ठे खड़े हैं।
Netaji Subhash Chandra Bose अपने स्ट्रगल को कॉम्प्लीमेंट्री देखते थे गांधी जी के स्ट्रगल के साथ साथ। वो ये नहीं मानते थे कि यहां पर या तो मेरा स्ट्रगल होएगा फ्रीडम मूवमेंट का या यहां पर गांधी जी का स्ट्रगल होएगा, हम दोनों स्ट्रगल करेंगे यहां पर, क्योंकि हमारा यहां पर एक्चुअली में मकसद आजादी लेना है। अगर गांधी जी को अपने नॉन वायलेंट तरीकों से आजादी मिल जाती है, ठीक है, मिल जाए वहां पर, अच्छी चीज है। अगर नहीं मिल पाती तो मैं यहां पर अपना स्ट्रगल कंटिन्यू रखूंगा। यही रीजन है कि अपनी आजाद हिंद फौज में उन्होंने अपने तीन ब्रिगेड्स का नाम नेहरू, गांधी और मौलाना आजाद पर रखा। अब यह सुनकर आपको लगेगा कि ये जो पूरा रिस्पेक्ट का काम है ये सिर्फ वन साइडेड चल रहा था। नेताजी सुभाष चंद्र बोस यहां पर गांधी जी को इतना रिस्पेक्ट दे रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ से गांधी जी बड़े गंदे तरीके से बिहेव कर रहे थे bose के अगेंस्ट। लेकिन ऐसा नहीं था, गांधी जी भी बहुत आदर करते थे सुभाष चंद्र बोस का। ये देखिए गांधी जी ने Netaji के बारे में क्या लिखा था।
बंगाल की सरकार ने Netaji पर जो पहरा लगाया था उन्होंने उसे चकमा दिया और बढ़िया उपाय और बहादुरी के साथ वे काबुल पहुंच गए। बहुत से यूरोपीय देशों में से होते हुए वे आखिरकार जापान पहुंचे। वहां कुछ शानदार युवाओं की एक फौज बनाई जो भारत के विभिन्न हिस्सों और सभी संप्रदायों से थे और इस तरह उन्होंने ताकतवर हुकूमत को टक्कर देने का साहस किया।
अब यह सुनकर शायद आप फिर से कंफ्यूज हो जाओगे कि महात्मा गांधी जो नॉन वायलेंस में विश्वास रखते थे वो सुभाष चंद्र बोस के वायलेंट स्ट्रगल को क्यों सपोर्ट करेंगे यहां पर। इसके पीछे रीजन बड़ा सिंपल है। एक्चुअली में बहुत से लोग गांधी जी के नॉन वायलेंस को मिसअंडरस्टैंड कर जाते हैं और साथ ही साथ भगत सिंह और Netaji Bose के वायलेंस को भी मिसअंडरस्टैंड कर जाते हैं। ना तो गांधी जी इतने नॉन वायलेंट थे जितने आपको लगता है, और ना ही सुभाष चंद्र बोस और भगत सिंह उतने वायलेंट थे जितने आपको लगता है। भगवान राम ने रावण को मारा था, तो क्या हम भगवान राम को एक वायलेंट इंसान के तौर पर देखते हैं? नहीं ना, क्योंकि हिंदुइज्म में कहा जाता है वायलेंस कोई रिवेंज के लिए नहीं होना चाहिए या किसी के अगेंस्ट कुछ बुरा करने के लिए नहीं होना चाहिए वायलेंस। वायलेंस तब जस्टिफाइड होता है जब यहां पर एक बड़े स्केल पर और वायलेंस को रोका जा सके, इनोसेंट लोगों पर वायलेंस होने से रोका जा सके। और गांधी जी अपने आप को एक कट्टर राम भक्त मानते थे और भगवत गीता में काफी मानते थे। इनफैक्ट गांधी जी का नॉन वायलेंस में विश्वास बने रहना एक तरीके से स्ट्रैटेजी भी समझी जा सकती है, क्योंकि गांधी जी ने इतिहास को देखा था और उनका मानना था कि यहां पर फ्रेंच रेवोल्यूशन हुई, रशियन रेवोल्यूशन हुई, दोनों वायलेंट रेवोल्यूशंस थी। उन्होंने अपनी मोनार्की को तो ओवरथ्रो कर दिया, लेकिन उसके बाद जो आया वो कुछ अच्छा नहीं था। उसके बाद से फिर से डिक्टेटरशिप की प्रॉब्लम खड़ी हो गई, क्योंकि वायलेंस के रिस्पॉन्स में अगर वायलेंस किया जाएगा तो सोल्यूशन कभी नहीं निकलेगा, उनका यह मानना था। अगर हमें सही में लॉन्ग लास्टिंग सोल्यूशन चाहिए तो वो नॉन वायलेंस से ही अचीव किया जा सकता है, जो फ्रेंच रेवोल्यूशन और रशियन रेवोल्यूशन नहीं अचीव कर पाई थी। 1944 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने बर्मा से एक बड़ा अपना फेमस रेडियो एड्रेस दिया, जहां पर उन्होंने पहली बार गांधी जी को as father of the nation address किया। तो एक्चुअली में फादर ऑफ द नेशन का जो टाइटल है महात्मा गांधी को दिया जाता है, ये टाइटल शुरुआत में पहली बार नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने ही दिया था। दूसरी तरफ से गांधी जी ने बोस को टाइटल दिया the prince of the patriots, जिसके बारे में शायद आप ज्यादा जानते ना हो, लेकिन गांधी जी ने भी एक टाइटल दिया था नेताजी सुभाष चंद्र बोस को उनको एडमायर करते वक्त। तो यहां पर कई लोग आपको कहानी सुनाते होंगे गांधी वर्सेस बोस। मैंने इस वीडियो का टाइटल भी थंबनेल में भी यही डाला है, गांधी वर्सेस बोस। लेकिन रियलिटी में ये जो गांधी वर्सेस बोस की आइडियोलॉजिकल लड़ाई थी, ये सिर्फ आइडियोलॉजी तक सीमित थी। रियलिटी में दोनों एक दूसरे का बहुत आदर करते थे, बहुत रिस्पेक्ट करते थे। एक ऐसी चीज जो आज के दिन हमें शायद नहीं देखने को मिलती लेफ्ट विंग राइट विंग के बीच में, या उन लोगों के बीच में जो एक दूसरे के विचारों से असहमत होते हैं। शायद ये एक ऐसी चीज है जो हम गांधी और बोस दोनों से सीख सकते हैं। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।